हेलो बडीज, तो आज हम यहाँ पर बात करेंगे MELVIN CALVIN के बारे में। MELVIN CALVIN और उनके जो कोवर्कर्स थे, इन्होंने रेडियो एक्टिविटी को यूज किया बेनिफिशियल यूज के लिए, मतलब फायदे के लिए यूज किया। इन्होंने जे बाशम नाम के साइंटिस्ट के साथ मिलके कार्बन 14 रेडियो आइसोटॉप का यूज किया और इसके द्वारा इन्होंने कार्बन एसिमिलेशन, जिसको आप नॉर्मली जानते हैं डार्क रिएक्शन या कैल्विन साइकिल के नाम से जानते हैं, तो कैल्विन साइकिल का जो पूरा पाथवे है इन्होंने कार्बन 14 के द्वारा उसका पता लगाया और इस काम के लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया 1961 में। वाटसन, क्रिक और विल्किंस को नोबेल प्राइज 1962 में दिया गया था, कैल्विन को नोबेल प्राइज 1961 में दिया गया। इनके जो कॉन्सेप्ट हैं उन कॉन्सेप्ट को आज भी हम यूज करते हैं for the basic studies in solar energy research.